सब मेरा नाम है रुमा गुपता और मैं ग्राजुएट कर चुकी हूँ मेरा सवाल है कि अगर एक मुस्लिम लड़का और एक हिंदू लड़की साधी करे और अगर ऐसा हो कि ओ मुस्लिम लड़का हिंदू लड़की के घर में नवाज पड़े और हिंदू लड़की उसके घर में जाकर पूजा भी करे तो ये क्या जायज है या नादद है गैन का अच्छा सवाल है कि अगर एक मुसल्मान लड़का हिंदू लड़की से शादी करता है तो क्या वो मुसल्मान लड़का हिंदू के घर में जाके नमाज पढ़ सकता है और क्या वो लड़की मुसल्मान के घर में पूजा कर सकती कहने सबसे पहले कुछ शरायत है हर चीज़ के आप अगर गाड़ी रखेंगे और गाड़ी का एक पईया रखेंगे साइकल का इसलिए खुरान के आयत सूरे बक्रा की सुरा नमबर 9 ży21 में आप मुष्रगा से शादी नही कर सकते है जब तक वँआमन न लाए मतलब जो गेर मुसलिम है और शर्ग कर रही है उससे आप शादी नही कर सकते है जब तक वो इमानना लाए और एक इमानने वाली अउरत चाहि कितनी भी बसूरत हो वो एक मुश्रिका से बहतर है और आगे आयद कहती है कि लड़किया मुश्रिक लड़के से साधी नहीं कर सकती जब तक वो इमानना लाए एक मुमिन, आदमी चाहे कितना भी बसूरत हो वो बहतर है बनितबर जो शिर करता है इसकी वज़े ये है कि इसलाम में लिखा है कि अगर आप खुदा के इलावा किसी को और पूचते है किसी और की अबादत करते है ये सबसे बड़ा गुना है और अल्ला तला फर्माते है अगर चाहे तो कोई भी गुना को माफ कर सकता है लेकिन शिर्क को कभी नहीं माफ करेंगा अगर एक इनसान मुश्रिक जैसा मर गया तो अल्ला ताला कभी भी उसे माफ नहीं कर सकता क्योंकि मुश्रिक वो शिर्क से जो शिर्क करता है और ये सबसे बड़ा गुना है क्योंके हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा इशुर, हमारा खुदा, हमारा भगवान, अगर हम उसको गाली देंगे, ये सबसे बड़ा गुना है, जिसने हमें जिन्दगी दी, जिसने ये सारी चीज़े हमें दी दुनिया में, अगर हम उसको ग कोई मुश्रिक लड़का या लड़की से शादी करे ते इजाज़त नहीं है जहां तक कि सवाले का एक आम मुसल्मान हिंदू घर में नमाज पढ़ सकता है अगर उसके सामने कोई मूर्ती नहीं है तो नमाज कहां भी पढ़ सकता है अगर जगा साफ है हमारे रसुल्मान से फर्माते कि सारी दुनिया सारी धरती मूमिन के लिए मस्जिद है यान्या आप कामी नमाज पढ़ सकते देखना चैए कर साफ है आप नमाज पढ़ सकते तो ये आप जाके अगर हिंदू का घरमे जाते और वह साफ है कोई मूर्ती आगे नहीं है नमास पढ़ने में कोई हर्थ नहीं है जरूरी नहीं है कि आपको शादी करना चाहिए फिर आप नमास पढ़ सकते है शादी करने की जरूरत नहीं है नमास पढ़ने का है अगर साफ जगा है तो कोई हर्थ नहीं इसलिए शादी के लिए शर्त है कि दोनों का इमान हो और अगर आप हिंदू मख़ब पढ़ेंगे तो हिंदू मख़बी किताब में भी यह लिखा है जो मैंने पहले पेश किया पहला जो सवाल था भाई साब का और मैंने कहा कि हिंदू मख़ब में भी यह लिखा है ना तष запति मास्ती उस इशवर उस भगवान उस ख़दा का कोई अक्स नहीं कोई मूर्ती नहीं कोई फोटाग्राफ नहीं कोई पेंटिंग कोई पोट्रेट नहीं कोई आईडिल नहीं कोई स्टैच्यू ने अगर ये मान ले कि कमस कम जो यक्सा है हिंदू और इसलाम के मधभी किताब में कमस कम उसके ओपर अमल करे तो अक्सर हमारे मुश्किला दूरो जाएंगे जो यक्सा नहीं है उसको कर डिसकस कर सकते और अगर आप तहकी करते है तहकी करते हिंदू मधभी किताब पढ़ते और इसलाम मधभी किताब पढ़ते दोनों में लिखा है खुदा एक है दोनों में लिखा है खुदा के कोई अख्स नहीं है दोनों में लिखा है के खुदा के कोई बुत नहीं है दोनों में लिखा है कि खुदा के लावा किसी और की अबादत नहीं करना चाहिए दोनों में लिखा है कि आखरी पैगंबर मुहमबस सल्लाओ सल्लम में दोनों में लिखा है कि अज़ शराब नहीं पीना चाहिए मैं हवाले दे सकता हूँ और मैं तक्रीर एक दियाओं, सिमिलाइटी बिट्वीन इसलाम एन हिंदूइजम, इसलाम और हिंदूइजम में अक्सानियत, दोनों किताब में, आप अगर पढ़ेंगे कुरान मजीद में, सुरे माईदा सुरा पांच, आयत नमर नबे में लिखा है, कि शराब पी नहरा में कि आपके लिखा है, कि आपके लिखा है, मरावा गोश, खून, सुरा का गोश, और वो खाना जिसके ओपर अल्लावा किसी और का नाम लिखा है, आप अगर हिंदू मजभी किताब पढ़ेंगे, उसमें भी लिखा है, कि सुर का गोश खाना हरा में, अगर आप तैकी करेंगे, काफी एक्सानियत है, इसलाम मजभी किताब में लिखा है, कुरान में, सुरे नूर में, सुरा नमबर 24, आयत नमबर 31 के अंदर, हिजाब के ब लिखा है, और रिगवेद बुक नमबर 10 में भी लिखा हुआ है, कि आउरत को अपने सिर्क के पलो को डालना चाहिए चेहरे पे, रिगवेद में भी लिखा है, कि जब मर्द को देखे तो नजर नीचे करना चाहिए, ये कुरान मजभी लिखा है, सुरे नूर सुरा नमबर चोबीस आधि नमर 331, कि जब भी कोई खातून मर्द को देखती है, जो उथका शोहर या करीम जिचता नहीं है, और जब भी कोई मर्द को अरॉत को देखताई और खकरीम जिचता नहीं है, तो उसे नजर नीचे करना चाहिए, तो इस तरीकिता आप पतेके करें हैंगें ज इसलिए मैं हवाले देता हूँ, मैं कोई आलिम नहीं हूँ, मैं कोई पंडित नहीं हूँ, मैं अपने आपको तालिब इल्म कहता हूँ, लेकिन मैं हमेशे हवाला देता हूँ, तो किसी को भी शक है, किसी को भी शुबा है, तो घर पे जाके चेक कर सकता है, या इंटरनेट प कर दो लिए है, I hope that answers the question.